अमेरिका की एक कम्प्यूटर शॉक पर रिपेर के लिए तीन लाप्टॉप्स ने मुल्क के और अंतराश्ट्रे राजनीती की भाशा में कहा जाए तो दुनिया के सबसे ताकतवर शक्स को कडगरे में खड़ा कर दिया है दरसल पत्रकार और लेखक माट टाबी ने एक ट्विटर फाइल्स नाम से ट्वीट्स का थ्रेड लिखा है इसमें दावा किया गया है कि अप्रेल 2020 में नियू यॉक पोस्ट ने हंटर बाइडन की लाप्टॉप पर जो रिपोर्ट छापी थी ट्विटर ने उससे जुले लिंक्स को अपने प्लाटफॉर्म से गायब कर दिया है दावा ये भी किया गया है कि ट्विटर के अधिकारियों ने बाइडन की पार्टी को फायदा पहुँचाने के मकसद से यह सब किया ट्विटर के सीई-ओ इलॉन मस्क ने कहा है कि आने वाले दिनों में इस तरह के कुछ और राज बाहर लाए जाएंगे तो आज हम जानेंगे New York Post की जिस रिपोर्ट पर इतना बवाल मचा हुआ है उसमें आखिर था क्या ट्विटर फायल्स की पूरी कहानी क्या है और इसका अमेरिका की राजनीती पर क्या असर बढ़ सकता है नमस्कार मेरा नाम दिव्यांशी है और आप देखना शुरू कर चुके हैं लललन टॉप का इंटरनाशनल प्रसंगों से जुड़ा रोजाना का कारिक्रम दुनियादारी आज हम ट्विटर फायल्स की कहानी आपको सुनाने वाले हैं शुरुवात करते हैं नियॉप पोस्ट की रिपोर्ट से करती गहमा गहमी के बीच अमेरिकी टेबलॉइड नियॉव यॉप पोस्ट ने एक संसनी खेज रिपोर्ट पबलश की इसमें एक लैपटॉप से मिले कुछ इमेल्स के जरीए दावा किया गया था कि जो बाइडन के बेटे हंटर बाइडन कुछ संधिक्द गतिविदियों में शामिल रहे हैं दावा किया गया कि वो लैपटॉप हंटर बाइडन का था उसे कुछ ऐसे इमेल्स ऐसी तस्वीरें और विडियोज निकले थे जो सीधे तौर पर बाइडन की छवी को बिगाल रहे थे ट्रम्प की टीम ने इसका वखुवी इस्तमाल किया उन्होंने बाइडन को भरष्ट आया अशरपत का बेजा इस्तमाल करने वाला साबित करने की पूरी कोशिश की लेकिन उन्हें इस क्यामपीन का मंचाह नतीजा नहीं मिला जो बाइडन चुनाब जीतकर अमेरिका के 46 व तुकान हुआ करती थी लालीटो और हरे बोड वाली वो शॉप शहर के कुलाहल से काफी दूल थी अप्रेल 2019 में एक शक्स अपने तीन लाप्टॉप्स रिपेर कराने महाँ पर आता है उसका हाड़ ड्राइब ट्रैश हो गया था वो लाप्टॉप से अपना डेटा निकाल वो लाप्टॉप्स को वापस ले जाने के लिए कभी नहीं आया लाप्टॉप्स दुकान में ही पड़े रहे इजाक को कभी भी रिपेर के पैसे नहीं मिले लेकिन डेटा निकालने के दौरान उसको कुछ चौकाने वाली तस्वीरे विडियोज और इमेल्स मिल गए सारा डेटा जो वाइडन के बेटे हंटर से जुड़ा हुआ था किसी तस्वीर में हंटर नशा करता तो किसी में अलग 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 लड़कियों के साथ हम विस्तर होते दिखाई दे रहा था इसके अलावा इमेल्स में कुछ बिसनिस डील्स की भी चर्चा थी इजाक ने बाद में बताए कि उसे लाप टॉपक्स के असली मालिक के बारे में नहीं पता था उसे ये भी नहीं पता कि रिपेर कराने कौन आया था उसने बस अंदाज़े से कह दिया कि वो शक्स हंटर ही था उसके दावे का आधार लाप टॉप पर लगा B.U. Biden Foundation का Sticker था करते हो कुछ दावे किये उसने कहा मेरे पास कुछ ऐसा सामान था जिसे में जल से जल्द अपनी दुकान से बहार निकालना चाहता था जब मुझे पता चला कि पूरा डेटा जो बाइडन के बेटे का है तम मैं बहुत जादा डर गया इजाक ने भी कहा कि मैंने तीनों लाप लेकर गुलियानी के वकील के पास कैसे पहुंचा इसको लेकर कभी भी पुखता जानकारी बाहर नहीं आ सकी जाक ने लाप्टॉप्स, FBI और गुलियानी को देने से पहले एक और काम किया था उसने सारे डेटा की कॉपी बना ली थी उसका कहना था कि मुझे हत्या का डर सता रहा था इसी वज़ा से मैंने सेफटी के लिए एक कॉपी बनाई थी फिर आया सितंबर 2020 डॉनल्ल्ट ट्रॉम्प के एक सलहकार स्टीव बैनन ने नियॉप पोस्ट को इस डेटा के बारे में बताया अक्टूबर 2020 में ट्रॉम्प के वकील दूडी गुलियानी ने पूरी ह ड्राइव अखबार को सौब दी इसी के आधार पर नियॉप पोस्ट ने 14 अक्टूबर को रिपोर्ट पब्लिश कर दी रिपोर्ट में क्या कुछ था ये भी आपको बताते हैं लैप्टॉप से मिली डेटा में एक लाग से अधिकी में इस थे की में हमें यूक्रीन के एनरजी कंपनी वरिस्मा होल्डिंग्स के सलहकार वादिम पुजरिस्की ने हंटर को थैंक्यू भेजा था रिपोर्ट के अनुसारी थैंक्यू वादिम को जो बाइडन से मिलवाने के लिए भेजा गया था जो बाइडन उस समय अमेरिका के उपराश्पती हुआ करते थे और हंटर बाइडन वरिस्मा के बोर में शामिल था जो बाइडन की कैमपेइन टीम और हंटर बाइडन के वकील ने एक सुर में कहा कि ऐसी कोई मीटिंग कभी हुई ही नहीं थी रिपोर्ट में एक और दावा किया गया था कहा गया कि वादन के मेल के आठ महीने बाद जो बाइडन ने यूक्रेइन के ततकाली के बोर्ड मेंबर्स की जाच करने वाले थे इस जाच के आज हंटर बाइडन तक भी पहुँचने वाली थी जो बाइडन का कहना था कि शौकिन को ब्रहष्टाचार के आरोप में हटाया गया जबकि बाइडन के विरोधियों का यह आरोप था कि बेटे को पायदा पहुचाने के लिए जो बाइडन ने पद का गलत इस्तमाल किया इसके अलावा भी इमेल्स के जरिये हंटर बाइडन और जो बाइडन पर कई आरोप लगाए गए थे लेकिन मुख्य आरोप पद के बेजा इस्तमाल का था नियॉक टाइम्स, CBS News, Washington Post समेथ कई अख़वारों ने लापटॉप से मिले डेटा की स्वतंतर जाँच कराई उन्होंने फरेंसिक जाँच के बाद दावा किया कि लापटॉप हंटर बाइडन के ही थे और इमेल्स भी उनी से जड़े हुए थे लेकिन अभी तक ये पुष्टी नहीं हो सकी है कि क्या हंटर बाइडन ने कोई गयर कानूनी काम किया अब इस पर सवाल ही उठता है कि दो साल बाद ये मामला फिर से चर्चा में क्यों है ये मामला चर्चा में इसलिए है क्योंकि पहली बारस में ट्विटर की मिली भगत का आरोप सामने आया है पत्रकार Matt Tabby ने ट्विटर की इंटर्नल इमेल्स और कम्यूनिकेशन के जर्ये दावा किया है कि ट्विटर ने इस स्टोरी को दबाने की पूरी कोशिश की थी अब ये पता नहीं चला है कि ट्विटर की पसंटर्नल मेस्सजुज कहा से आये ट्विटर पर क्या रोप लग रहे हैं इस बारे में भी बात करते हैं ताभी के अनुसार ट्विटर ने नियुयॉक पोस्ट की 2020 वाली स्टोरी के लिंक को ट्वीट करने से रोग दिया था ट्विटर ने इस रिपोर्ट को अपने प्लाट्वॉम पर किसी के साथ साजा करने पर भी पावंदी लगा दी थी इसके अलावा ट्विटर ने नियुयॉक पोस्ट के अकाउंट को भी कुछ तिनों के लिए सस्पेंड कर दिया था ट्विटर के एक पूर्व अधिकारी ने हाली में इसकी वजह भी बताई उन्होंने एक इंटर्विव में कहा कि ट्विटर के अधिकारियों को इस रिपोर्ट पर भरोसा नहीं था भरोसा इसलिए नहीं था क्योंकि Twitter की नजर में पूस की credibility कम थी जानकारों का मानना है कि Twitter ने शायद ही कभी किसी रुपोर्ट को verify करने का काम किया होगा आरोप है कि Twitter में काम करने वाले अधिकतर लोग Democratic Party के समर्थन में थे मैट टाबी के मुताबिक इस स्टोरी को दबाने कले ट्विटर ने अब प्रत्याशित तरीके से काम किया था ट्विटर इससे जुड़ी स्टोरी लिंक्स को हटाते हुए अंसेव की चेतावनी जारी कर रहा था इसके अलावा डाइरिक्ट मेसेज के आप्शन को भी ब्लॉक कर दिया गया था इस टूल का इस्तिमाल चाइल पॉर्नाग्रफी जैसे मामलों में होता है इस स्टोरी के बारे में ट्वीट करने पर वाइट हाउस की ततकालीन प्रवक्ता कालहे मैकेनी के अकाउंट को लॉक कर दिया गया था टैबी ने लिखा कि है फैसला कंपनी के उच अधिकारियों के स्तर पर लिया गया था जाट डोसी ने स्टोरी छपने के अगले दिन यानि की 15 अक्टूबर को एक ट्वीट कर ब्लॉक किये जाने को लेकर कहा था की है अस्वीकार रहे उन्होंने ट्वीट किया था New York Post की स्टोरी पर हुई कारवाई को लेकर हमारे बीच कम्यूनिकेशन सही नहीं था ट्वीट ये डारेक्ट मेसज़ के जरे यूरल को बिना कारण बताये ब्लॉक करना अस्वीकार रहे इस censorship को लेकर तब New York Post ने भी अपने संपादकिये में Twitter, Facebook और दूसरी कंपनियों पर सवाल उठाया था New York Post ने इसे स्वस्त लोगतंत्र पर खुला हमला बताया था ये पूरा मामला दो बरसों तक दबा रहा October 2022 में Musk ने Twitter को खरीद लिया उन्होंने पुराने मानचमेंट को पूरी तरह से बदल दिया अब वो अपने तरीके से Twitter को चला रहे है Musk ने कहा था कि Twitter Files का दूसरा चरण 4 December को रिलीज होगा हालकि अभी तक ये सामने नहीं आया है अब आपको बताते हैं कि Twitter Files का अमेरिका की राजनीती पर क्या प्रभाव पड़ेगा डॉनल्ड ट्रॉम ने 2024 के राजपती चुनाथ के लिए पनी उम्मीदवारी पेश कर दी है जो बाइडन की उम्र और उनकी नेत्रत विशमता को लेकर Democratic Party के अंदर सवाल उठ रहे हैं उन्होंने दोबारा चुनाब लड़ने की इच्छा तो जताई है लेकिन अगर Twitter Files में लगया आरोप साबित हो गए तो उनकी इच्छाओं में पलीता लग सकता है Twitter Files को यही पर विराम देते हैं और अब चलते हैं इरान इरान और इस्राइल के बीच एक बार फिर तनाव भड़ता दिखाई दे रहा है इरान ने 4 दिसंबर को 4 लोगों को खुले आम पांसी पर लटका दिया इरान ने दावा किया ये लोग इस्राइल की खुफिया एजेंसी मुसाद से जुड़े हुए थे चारों पर निजी और सरकारी संपत्यों की चोरी और अपहरण के आरोब भी थे इरान की अधालत की आधिकारिक समचार वेबसाइट के अनुसार चारों की पहचान हुसैन और दोखन जादे शाहीन, इमानी, महमूदाबाद, मिलाद अश्रफी और मनुचेहर, शाबंदी, बोजंडी के रूप में हुई है इरान की कोट ने ये भी कहा कि इन लोगों को स्विडन में मुसाद के एक आफिस से आदेश मिला करते थे विया वैद रूप से हत्यारों की खरीद फरोक्त करते थे और कोई भी वारदात अंजाम देने के बाद सबूतों को मिटा देते थे सबूतों को मिटाने के लिए वो गाड़ियों की हेरा फेरी करते थे और कई दफे CCTV क्यामरों के साथ भी गड़बड़ी किया करते थे इन सभी लोगों को क्रिप्टो करेंसी के रूप में मुसाद से महंताना मिलता था जिन चार लोगों को सजाद दी गई है उनका आप राध्य कतेहास भी रहा है आज की दुनियादारी में बस अतना ही दोस्तों तेश दुनिया के बाकी हल चलो पर हमारी नजर बनी रहेगी आप बने रहेए ललन टॉप के साथ शक्रिया शबरातरी